नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं Rakesh Pathak आपका Shivani Astro channel में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि हम लोगों ने ज्योतिष ज्ञान के नाम से एक यूट्यूब की सीरीज स्टार्ट की है, जिसमें ज्योतिष पढ़ा रहे हैं from very basic to advance. तो कुछ लेक्चर्स उसके अंदर हो चुके हैं। अभी तक हमने बताया है कि भाव कौन कौन से होते हैं, कौन से भाव शुभ होते हैं, कौन से अशुभ होते हैं और किन किन भावों से क्या देखते हैं। ये हम पीछे बता चुके हैं। जिन्होंने नहीं देखा हो कृपया उसको देख लें, क्योंकि उसको देखने के बाद ही आप आगे से समझ पाएंगे और ठीक से अंडरस्टैंड कर पाएंगे। तो आज हम बताएंगे कि भावों से कौन-कौन से बॉडी पार्ट्स हम लोग देखते हैं, तो वो मैं आपको बताना चाहता हूं। इसके अंदर स्क्रीन शेयर कर लेता हूं मैं पहले आपके साथ और आपको बताऊंगा। तो जो भाव से हम बॉडी पार्ट्स देखते हैं वो हम क्या-क्या देखते हैं। हर भाव कुछ ना कुछ बॉडी पार्ट्स को दर्शाता है। वो किन-किन बॉडी पार्ट्स को दर्शाता है वो सबसे इंपॉर्टेंट है, क्योंकि उस भाव अगर कमजोर होगा, उस भाव पे अगर बुरे ग्रहों का प्रभाव होगा, तो जाहिर सी बात है कि वो भाव जिन बॉडीज के पार्ट्स को दर्शाता है उस बॉडी पार्ट में आदमी के प्रॉब्लम होगी। तो इसलिए बहुत जरूरी है कि हम ये ध्यान रखें कौन सा भाव कौन से बॉडी पार्ट को दर्शाता है। फर्स्ट हाउस, जो कुंडली का पहला भाव है, वो क्या दिखाता है? वो आदमी का दिखाता है हेड, सर दिखाता है, हेयर दिखाता है, उसकी स्किन दिखाता है, उसका अपर पार्ट ऑफ फेस दिखाता है, ब्रेन दिखाता है, उसका स्कल दिखाता है। तो अगर फर्स्ट हाउस में प्रॉब्लम है, फर्स्ट हाउस बहुत पीड़ित है, फर्स्ट हाउस का लॉर्ड भी पीड़ित है, फर्स्ट हाउस का कारक भी पीड़ित है, तो इन चीजों में प्रॉब्लम हो सकती है। सेकंड हाउस, सेकंड हाउस से हम लोग क्या-क्या देखते हैं? सेकंड हाउस से हम देखते हैं फेस आदमी का, माउथ, चीक्स, गाल देखते हैं उसके, थ्रोट देखते हैं, वोकल कॉर्ड्स जो होती हैं वो भी सेकंड भाव से देखी जाती हैं, नोज, नाक जो होती है सेकंड भाव से, राइट I second भाव से, facial bones, tongue, chin, teeth and eyes, ये सब दूसरे भाव से देखे जाते हैं। तीसरे भाव से क्या देखे जाते हैं? आदमी की गर्दन, नेक, शोल्डर, कंधे, आर्म, बाहें, upper part of the chest, chest का अपर पार्ट, राइट ईयर, दायां कान, nervous system, thymus gland and collar bones, ये सब हम थर्ड हाउस से देखते हैं। अगर ये थर्ड हाउस हमारा पीड़ित हो, थर्ड हाउस का स्वामी हमारा पीड़ित हो कुंडली के अंदर, तो जाहिर सी बात है कि इन अंगों में, बॉडी के अंगों में प्रॉब्लम हो सकती है, बीमारी हो सकती है। फोर्थ हाउस से हम क्या देखते हैं? फोर्थ हाउस से हम देखते हैं चेस्ट, ब्रेस्ट, लंग्स देखते हैं, आर्टरीज देखते हैं, डायफ्राम देखते हैं, पोर्शन अबव स्टोमक देखते हैं। स्टोमक से ऊपर का पोर्शन जो होता है, पेट से ऊपर का पोर्शन, वो चौथे भाव से देखा जाता है। तो ये ध्यान रखना है कि चौथे भाव से अगर कोई चौथा भाव पीड़ित है तो इन चीजों में, पेट के ऊपर वाले हिस्से में या हृदय की आर्टरीज में या लंग्स में कोई प्रॉब्लम हो सकती है।
इसके बाद आता है पांचवा भाव। पांचवें भाव से हम लोग क्या देखते हैं? एब्डोमन देखते हैं, पेट देखते हैं, गॉल ब्लैडर देखते हैं, हार्ट देखते हैं, आदमी का हृदय, ये भी पांचवें भाव से देखा जाता है। उसकी आर्टरीज चौथे भाव से और हृदय पांचवें भाव से देखा जाता है। स्प्लीन, इंटेस्टाइन पांचवें भाव से देखा जाता है। राइट वेंट्रिकल वो पांचवें भाव से, पेनक्रियाज भी पांचवें भाव से देखते हैं। लोगों की शुगर की प्रॉब्लम हो जाती है, डायबिटीज की प्रॉब्लम हो जाती है, क्योंकि पेनक्रियाज जो है वो इंसुलिन प्रोड्यूस करना बंद कर देता है, तो वो भाव भी हम इसी से देखते हैं, फिफ्थ हाउस से। तो अगर फिफ्थ हाउस पीड़ित हो या फिफ्थ हाउस पे बुरे ग्रहों का प्रभाव हो तो इन सब इन सब पार्ट्स में प्रॉब्लम हो सकती है। सिक्स्थ हाउस से क्या देखते हैं? Large intestine, kidneys, navel, waist, appendix. Appendix की प्रॉब्लम होती है लोगों को बहुत, तो अपेंडिक्स भी छठे हाउस से देखा जाता है। सातवें हाउस से हम क्या देखते हैं? यूट्रस, गर्भाशय जो होता है स्त्रियों का, ब्लैडर देखते हैं, ओवरीज देखते हैं, प्रोस्टेट एंड पीनियल ग्लैंड देखते हैं, प्रोस्टेट ग्लैंड जो होते हैं, यूरिनरी ऑर्गन्स देखते हैं, एनल कैनाल देखते हैं, सीमन देखते हैं। ये हम सब सातवें भाव से देखते हैं। अगर सातवां भाव कमजोर हो, सातवां भाव पीड़ित हो, तो ये सब भी प्रॉब्लम होती है। इसीलिए कहते हैं कि जब संतान को बारे में हम लोग देख रहे हो तो सातवां भाव भी देख लेना चाहिए, क्योंकि सातवां भाव अगर बहुत पीड़ित है तो यूट्रस में प्रॉब्लम हो सकती है, जिसकी वजह से गर्भ नहीं ठहर पाता। आठवां भाव, आठवां भाव जो होता है वो एक्सटर्नल जेनिटेलिया का भाव होता है, सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टरिस्टिक का भाव होता है, पेल्विक बोन्स का भाव होता है। तो ये आठवां भाव है। उसके बाद आता है हमारा नवा भाव, ये लेफ्ट वेंट्रिकल का भाव होता है, left cheek side side left वाला, लेफ्ट नी, थाइज और हिप्स का भाव होता है, जो नवा भाव होता है। टेंथ हाउस हमारा नीज का भाव होता है, पेटेला, लेफ्ट नॉस्ट्रिल यानी बाईं नाक जो होती है आपकी, लेफ्ट थाई, बायां पैर, बाईं थाई जो होती है, बोन्स एंड जॉइंट्स, ये सब आपके दसवें भाव में आते हैं। तो अगर दसवें भाव में प्रॉब्लम है, दसवां भाव कमजोर है, तो इन पार्ट्स में प्रॉब्लम हो सकती है। ग्यारहवां भाव, ग्यारहवें भाव में हम देखते हैं लेग्स, एंकल, लेफ्ट ईयर और लेफ्ट हैंड, ये हम सब ग्यारहवें भाव से देखते हैं। बारहवां हाउस क्या है? Feet, right foot, left eye, lymphatic systems, ये सारे बारहवें भाव से देखते हैं। तो इनमें बिल्कुल सिंपल प्रोसेस है कि जिन भावों से जो अंग देखे जाते हैं, अगर वो भाव कुंडली में कमजोर हों, अशुभ ग्रहों से पीड़ित हों, अशुभ ग्रहों से ग्रस्त हों, तो ऐसे केस में इन भावों से संबंधित पार्ट्स में बॉडी के प्रॉब्लम होना तय है। तो आपको आइडिया लगाना चाहिए कि किस भाव से क्या प्रॉब्लम होती है। वो मैंने आपको बारह भाव बता दिए हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, इन सबको ध्यान रखिए तो आपको प्रेडिक्शन करने में बहुत आसानी होगी और आप इंसान के या जातक के रोग तक पहुंच पाएंगे कि आपको किस तरह का रोग हो सकता है या किस तरह का तरह का रोग आपको है।
तो आज इतना ही। आपको आशा करता हूँ समझ में आया होगा। समझ में आया हो तो काइंडली लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। इसके अलावा हम लोग अपनी astrology classes स्टार्ट कर रहे हैं, जो लोग इंटरेस्टेड हो दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। कुंडली भी देखते हैं, कुंडली मिलान भी करते हैं, वो संपर्क कर सकते हैं। और यही आ, मेरा कहना है कि आप इस सीरीज को पूरा तरह से देखिए, आपको बहुत अच्छा लगेगा, बहुत आनंद मिलेगा। धन्यवाद। जय श्री कृष्णा। नमस्कार।